हेलो एवरीवन, मैं नीलम तिवारी आप सभी का Magnet Brains में बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहाँ पर आपको Kindergarten से लेकर ट्वेल्थ क्लास तक के सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री अवेलेबल करवाए जाते हैं। जैसा कि आज हम धातु रूप पढ़ रहे हैं और धातु रूप के क्रम में आज हम पढ़ाने वाले हैं आपको nam dhatu के शब्द धातु रूपों को। शब्द रूप नहीं कहेंगे, धातु रूप कहेंगे, क्योंकि हम क्रियाओं को क्रियाओं को दर्शाने वाले जो संस्कृत में शब्द होते हैं उन्हीं को धातु कहा जाता है। क्रिया यानी काम, जो भी हम काम करते हैं उनको दर्शाता है, जो शब्द उसको दर्शाता है उसको धातु कहा जाता है। और हम हर एक हर एक काल में हर एक काल में चाहे वर्तमान हो, भविष्य हो या हमारा भूतकाल हो, इनमें हम हर एक क्रिया का रूप परिवर्तित करके बोलते हैं। जैसे कि मैं पढ़ रहा हूँ, मैं पढ़ता था और पढ़ूंगा। यहाँ देखिए, जब पढ़ने में ही आपने धातु पढ़, काम आप पढ़ने का ही कर रहे हो, पढ़ शब्द में ही कहीं आप कह रहे हो रहा हूँ, रहा, या कहें बालक पढ़ रहा है, बालक पढ़ता है, ठीक है। एक जगह कह दिया कि पढ़ता था और एक जगह कह दिया पढ़ूंगा। इस प्रकार के काल के अनुसार जब क्रियाओं के रूप बदलती हैं तो संस्कृत में भी उन धातुओं के रूप बदलते हैं। और उन धातुओं के रूप बदलने के साथ साथ तीन लकार तो हमारे मुख्य हो ही जाते हैं। वर्तमान काल यानी लट लकार, भूतकाल यानी लंग लकार और लिट लकार यानी भविष्य काल। ये तीन लकार तो हमारे हैं ही साथ। वैसे तो लकार होते हैं दस संस्कृत में, लेकिन आपको पांच अभी पढ़ाए जा रहे हैं। तो फिर एक हमारा लकार आता है जो आज्ञार्थवाची क्रियाओं को दर्शाया जाता है कि जब किसी क्रिया को आज्ञा के रूप में कहा जाए आपसे कि तुम पढ़ो, तुम जाओ, तुम बैठो, तुम हंसो, तुम गाओ, तुम लिखो, तो जहां पे आज्ञा मिलती है तब उस उन उन रूपों में जहां पे भाई हम ताहे तीहे लगा रहे हैं वर्तमान में, गागी ये लगा रहे हैं भविष्य में, था थी थे हम जब भूतकाल में लगा रहे हैं। तो अब जैसे ही हमने कहा कि पढ़ो, तो पढ़ो शब्द में तो कोई काल का हमें ज्ञान ही नहीं हो रहा है कि ये हमारा वर्तमान की बात हो रही है, भविष्य की हो रही है या भूतकाल की आज्ञार्थ का अर्थ हो रहा है। तो आज्ञार्थवाची हमारी जो क्रियाएं होती हैं उनमें लोट लकार के रूप अलग बनेंगे। फिर कहें कि वाक्य में जब हम बोल रहे हैं और उसमें क्रिया के साथ में जब हम चाहिए लगा दें, पढ़ना चाहिए, लिखना चाहिए, जाना चाहिए, रहना चाहिए, हंसना चाहिए, लिखना चाहिए, तब जब मूल क्रिया में हम चाहिए का अर्थ लगाते हैं तब उस चाहिए को दर्शाने के लिए हमारे पास विधिलिंग लकार होता है जो क्रियाओं में अलग अलग प्रत्यय को जोड़कर चाहिए का अर्थ प्रकट कर देता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम चलेंगे वर्तमान काल में। वर्तमान काल में जो nam dhatu है हमारी नम ही बनी रहती है, कोई परिवर्तन नहीं होता है। अच्छा, सब धातुओं के अलग अलग वीडियो क्यों बना रहे हैं? क्योंकि हर धातु में अगर हम सिर्फ यही कह दें कि तीतः अंति सीथा था आमी आवा आमा जोड़ दें, तो वस धातु में आपने भविष्य काल में देखा तो वहां पे क्या हो गया था, वस धातु का सा ता में परिवर्तित हो गया था, आधा ता बन गया था।
फिर उसमें स्यति स्यतः, भाई तीतः अंति ठीक बन रहे हैं, समान बन रहे हैं, लेकिन धातुओं में कुछ कुछ परिवर्तन हो जाता है। इसमें भी कहीं ना कहीं कुछ परिवर्तन होगा तो उसको हमें याद रखना चाहिए, उसको हमें पता होना चाहिए कि इस धातु में ये परिवर्तन हो रहा है। वर्तमान काल की बात करें, वर्तमान काल यानी जो अभी आपका प्रेजेंट में अभी जो आप क्रिया कर रहे हो, कहेंगे नमन करता है, दोनों नमन करते हैं, बालक नमन करते हैं, तुम नमन करते हो, तुम दोनों करते हो, तुम सब करते हो। कहेंगे मैं नमन करता हूँ, अहम नमामि, कहते हैं ना मैं नमन करता हूँ, हम दोनों नमन करते हैं, हम सब नमन करते हैं। तो वर्तमान काल में, वर्तमान काल में जो क्रियाएं बनती हैं उनमें हम पहले तो तीन पुरुषों में उनकी श्रेणी विभाजित होती है कि मैं के अलग, मैं, हम दोनों और हम सब, इनके लिए उत्तम पुरुष की क्रियाएं अलग बनी हुई हैं। तुम, तुम दोनों और तुम सब, मैं उत्तम तुम मध्यम। तो जो क्रियाएं हैं तीन पुरुषों में विभाजित होती हैं, यानी मैं की कैटेगरी अलग हो जाती है, तुम्हारी कैटेगरी अलग है, और बाकी सभी क्या बोले, बाकी सभी बस मैं और तुमको छोड़ दो तो बाकी सब प्रथम पुरुष में ही आ ही रहे हैं। तो बोले कौन, बोले कोई भी हो सकता है, उसमें किसी का नाम हो सकता है, बोले बालक हो सकता है, बालिका हो सकती है, राम, श्याम, गीता, मोहन, सुरेश, महेश, दुनिया कोई भी, लता, माला। तो क्या कहे कि केवल ऐसा केवल स्त्री पुरुषों की जाति में ही हो रहा है? बोले नहीं, फल, पुस्तक, हवा, जल, कुछ भी हो सकता है भाई, केवल तुम और मैं नहीं हो सकता। अब आप कहोगे क्या हवा भी कोई कर्ता बनती है? तो क्या हवा बहती नहीं है? हवा भी तो क्रिया करती है। जल बहता नहीं है? बोले बहता है, तो जल भी तो बहने का काम कर रहा है, जल भी तो कर्ता हो गया है हमारा। हाँ, कहें कि पेड़ हिल रहे हैं, कहेंगे पेड़ कौन सा काम कर सकता है, क्यों हिल नहीं रहे हैं, बढ़ नहीं रहे हैं, बढ़ रहे हैं ना, हिल नहीं, हवा चलती तो हिलते नहीं है, हिलते हैं, झुकते हैं। भाई हर एक चीज की बात आ ही रही है इसमें। तो यहाँ पर हम कहेंगे नम यानी नमस्कार करना। नम का अर्थ क्या होता है? नमस्कार करना। तो बालक नमस्कार करता है तो बालकः नमति। बोले बा, दो बालक नमन करते हैं तो कहेंगे बालकौ नमतः। फिर कहते हैं बहुत सारे बालक नमस्कार करते हैं तो बालकाः नमन्ति। ठीक है। फिर कहेंगे तुम नमस्कार करते हो तो कहेंगे त्वम नमसि। तुम दोनों नमस्कार करते हो कहेंगे युवाम नमथः। तुम सब नमस्कार करते हो तो कहेंगे यूयम नमथ, मैं नमस्कार करता हूँ, अहम नमामि। कहेंगे हम दोनों नमस्कार करते हैं तो कहेंगे आवाम नवावह और वयम नवाम। कर्ता जो है वो चाहे लट हो, लंग हो, विधिलिंग हो, लिट हो, लोट हो, किसी लकार के लिए जो कर्ता है वो नहीं बदलने वाले हैं। यानी कि उत्तम पुरुष और मध्यम पुरुष की आप दुनिया में कोई भी क्रिया पढ़ लो, उसमें जो उत्तम पुरुष की क्रिया है वो मैं, हम दोनों और हम सब के लिए ही आएगी, और मध्यम पुरुष की जो क्रियाएं हैं वो तुम, तुम दोनों, तुम सब के लिए ही आएंगी। बाकी किसी के लिए भी जब आपको क्रिया लगानी हो तब प्रथम पुरुष की क्रिया आप लगाइएगा, ठीक है। अच्छा, याद करने का तरीका वही है कि हमें क्या करना है, मूल धातु में क्या जोड़ देना है, ती तह अंति सी थ थ आमी आवह आमह, जो हमने पठ में जोड़ा था, जो हमने गम में जोड़ा था। अच्छा, गम धातु हम गम धातु को क्यों बताया, क्योंकि गम धातु चार लकारों में गच्छ रूप बना लेती है और केवल भविष्य काल में गम रूप बनाती है। कुछ ना कुछ तो परिवर्तन हो रहा है, इसलिए हम सबके लिए आपके वीडियो बना रहे हैं हर धातु का, ठीक है। तो यहाँ पे वर्तमान काल में वही परि, कोई परिवर्तन नहीं हुआ। नम धातु में सिर्फ हमने ती तह अंति सी थ थ आमी आवह आमह लगा दिया। अब हम अगर चलें भविष्य काल की बात, तो भविष्य काल में ये परिवर्तन हो जाता है कि नम जो धातु है, nam dhatu का ये माँ है वो हमारे अनुस्वार में परिवर्तित हो जाता है। किसमें परिवर्तित हो जाता है? अनुस्वार में। तो हम कह देंगे नन, नंस्यति। अब हमने क्या आपको बताया था कि जहां पे किसी धातु में जब हम छोटी ई की मात्रा लगा देते हैं तब भविष्य काल में जुड़ने वाला जो स्या है वो श्या में परिवर्तित हो जाता है। लेकिन अगर ई नहीं है तो बाकी कुछ भी बना रहा है तो उनके लिए हम ये वाला सिंपल वाला स जोड़ते हैं, दंती सा भी इसको कहते हैं, दांतों से इनकी ध्वनि सा निकलती है, उच्चारण स्थान दंतव्य होता है, तो ये वाला सा हम लगाते हैं, मूर्धन्य श नहीं लगाते हैं, ठीक है। तो हमारा कौन सा, अब कह रहे हैं यहाँ छोटी की मात्रा है क्या, बोले नहीं है, अंक की बिंदी है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे नम धातु पहले तो क्या परिवर्तित रूप करके बनी, मां हलंत हमारा क्या बन गया, अंक की बिंदी में अनुस्वार में परिवर्तित हो गया। फिर अब यहाँ पे अगर अनुस्वार है हमारे व्यंजन के साथ में, ई की मात्रा नहीं है, तो फिर हमारा जो स है वो सिंपल ही बना रहेगा और तीतः अंति हम सीधे लट लकार से उठा लेंगे। नंस नंस्य बन गया नंस्य, और उसमें जोड़े हमने तीतः अंति सीतः थ आमी आवह आमह, आमी आवह आमह। लट लकार जैसे ही बन गए कि नहीं बने, लट और लिट बिल्कुल समान रूप के प्रत्यय जोड़ते हैं। भविष्य काल में तीतः अंति के पहले स्या जोड़ दिया जाता है और स्या का भी नियम ये होता है कि जिन धातुओं में इडागम यानी ई का आगमन हो जाता है, छोटी की मात्रा लग जाती है, उसमें हम ये वाला श लगा देते हैं। स्या के भी तो दो सा है, एक श ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, लेकिन अगर ई की मात्रा नहीं है तो श हमारा सिंपल स बना रहेगा। पा धातु अभी देखेंगे, जब हम पा धातु के रूप बताएंगे उसमें बन जाता है हमारा पास्यति, पास्यतः, पास्यन्ति।
पास्यति, ये वाला सा, लेकिन पठ में छोटी की मात्रा लग रही है तो हम पठिष्यति, गमिष्यति, लिखिष्यति, हसिष्यति, ठीक है। तो ये हमारा परिवर्तन होता है, बाकी का भविष्य काल और हमारा वर्तमान काल समान बनता है। अर्थ क्या निकलेगा? नमन कर, नमस्कार करेगा, बालक नमस्कार करेगा, दो बालक नमस्कार करेंगे, सभी बालक, जब शिक्षक आए, जब अतिथि आए, तब सभी बालक नमस्कार करेंगे। तो कहेंगे यहाँ पे सर्वे बालकाः नंस्यति ही, नंस्यति, विसर्ग नहीं आएगा, ठीक है। कहेंगे तुम नमस्कार करोगे तो कहेंगे त्वम नम-, नंस्यसि, करोगे। तुम दोनों करोगे तो कहेंगे युवाम नंस्यथः, तुम सब करोगे तो यूयम नंस्यथ। मैं नमस्कार करूंगा तो कहेंगे अहम नंस्यामि, अहम, अहम नमस्यामि। हम दोनों करेंगे आवाम नमस्यावह, और हम सब करेंगे तो कहेंगे वयम नमस्यामः, ठीक है। बिल्कुल लट और लिट एक जैसे बन गए। अब हम चलते हैं अपने भूतकाल में। क्या परिवर्तन हुआ nam dhatu में? nam dhatu में जो म हल, म था हलंत वाला वो अनुस्वार में परिवर्तित हो गया, और जो भविष्य का जो श, जो षटकोण वाला सा है वो दंती सा यानी सड़क वाले सा में परिवर्तित हो गया, ठीक है। अब चलते हैं भूतकाल पर। भूतकाल में जब भी हम क्रिया बनाते हैं तो मूल का क्रिया में आ जोड़ देते हैं, तो आ जोड़ दिया नम में, सभी जगह आ जुड़ गया, ले जुड़ गया। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें हम जोड़ेंगे त ताम न अह तम ता अम आव आम, जो हमने पठ में जोड़ा, चाहे हम लिख में जोड़ें, हंस में जोड़ें, क्रीड़ में जोड़ें, धाव में जोड़ें, अंत में लंग लकार की क्रियाओं में हम जोड़ते हैं त ताम न अह तम ता अम आव आम। जैसे हम आपको और जैसे क्रियाएं दिखा बताए देते हैं, जैसे हमने कहा पढ़ने का तो चलिए पठपन बता ही चुके हैं। अब हमने कहा हंसता था, रहता था, लिखता था। हम्म, तो अब हंसने की धातु क्या बनती है? हंस बनती है। बोले हंसने की धातु तो हंस ही है, ठीक है। हंस है हमारी धातु। भूतकाल में था थी थी लगाना है, अ लगा देंगे। हिंदी से संस्कृत में जब परिवर्तन करो और याद ना हो आपको, जब शब्द रूप आपको धातु रूप इसका नहीं हो, अरे भाई हमने हंस का तो किया ही नहीं है, कोई बात नहीं, आपने उसको बनाना तो सीखा है कि त ताम न अह तम ता अम आव आम आपको लगाना है, ये आपने बनाना सीखा है ना, तो आप किसी भी क्रिया को बना सकते हो उसका रूप। जैसे क्या लिखा, हंसता था, तो आप कहेंगे हंस धातु तो हंस हमारी बनती है, भूतकाल में था थी थी का अर्थ बताना है तो आ लगा देंगे। ऐसे ही हम वस रहने का बोले रहता, रहने का भाव कौन कौन सी क्रिया बताती है, रहना होता है संस्कृत में वस, और उसमें अ लगा देंगे। लिखने को लिख ही कहते हैं, और उसमें हम आ लगा देंगे। तो बोले ये तो ठीक हो गया। अब लेकिन था थी थे का क्या करें, भूतकाल ने आ तो लगवा दिया लेकिन इसके बाद के प्रत्यय क्या करें, तो हम कहेंगे हमने टेबल याद की है, जब हम पटके याद कर रहे थे तब हमने भूतकाल में टेबल याद की थी कि त ताम न अह तम ता अम आव आम लगा दीजिएगा तो आपके थ था थी थे का अर्थ सबका निकल आएगा। तो यहाँ पे क्या अर्थ निकलेगा, कहेंगे हंसता था। अब हम पहले ये देखेंगे कि भाई यहाँ पे हंस रहा है, एक हंस रहा है, दो हंस रहे हैं या बहुत सारे हंस रहे हैं। तो यहाँ कह रहे हैं बालक हंसता था, बालिका हंस रहती थी, और यहाँ कह रहेंगे मित्र लिखता था। ठीक है, अब यहाँ कह दिए बालक हंसता था, तो बालक, अब हम इसका पुरुष वचन पहचानेंगे। बालक का, बालिका का, मित्र का पुरुष वचन पहचानेंगे। तो बालक कहेंगे ना तो ये मैं है, ना तुम है, ना ना मैं है ना तुम है, तो ये प्रथम पुरुष है। तो हम कहेंगे प्रथम पुरुष की हमने लाइन याद की थी भूतकाल की, उसमें जोड़ा जाता था त ताम न, अर्थात या तो हस में हम ता जोड़ेंगे या ताम जोड़ेंगे या ना जोड़ेंगे। तो अब क्या हम जोड़ें, तो बोले उसके लिए भी, क्योंकि भाई प्रथम पुरुष में भी तीन तीन वचन है, तो वचन देखेंगे कि ये संख्या में कितना है, एक है, तो कहेंगे एक वचन का ता जोड़ा जाता है। एक वचन जब भूतकाल में बनाते हैं तो हम क्या जोड़ते हैं, त जोड़ते हैं। तो हम ये यहाँ कह देंगे अहसत, हलंत गायब हो जाएगा, हलंत पूरा हो जाएगा और ता जुड़ जाएगा, ये बन जाएगा अहसत। बालिका लिखती थी, तो हम कहेंगे हमें याद, अब यहाँ पे हम क्या कर देते हैं, दो का कर देते हैं, रहती थी दो बालिका, दो बालिकाएं। ठीक है, क्योंकि भाई हम इन्हीं से ही देखो, हम एक तरह का हमने बनाना सीख लिया तो उससे हम कई धातुओं के रूप बना सकते हैं। तो हमें तरीका सीखना चाहिए। हमने तरीका के हम क्या सीखेंगे कि भूतकाल की धातुएं में मूल धातु में अ लगाना है था थी थे का अर्थ बताने के लिए, और अंत में जोड़ना है त ताम न अह तम ता अम आव आम। तो उसके लिए हम पुरुष की जरूर पहचान रखेंगे कि कौन सा पुरुष है, उसके हिसाब से हम कौन से पुरुष और वचन की क्रिया लगा दें। तो यहाँ हम कहेंगे दो बालिकाएं, रहने का बात बता दी, वसने भूतकाल की बात हो रही है, था थी थे तो आ लगा दिया है। अब उसके अंतिम प्रत्यय कैसे कहेंगे, हम कहेंगे ये बालिका को देखेंगे, बालिका हमारी कैसी है, क्योंकि क्रिया हमेशा करता करता है ना, तो इसी के लिए उसी के अनुसार बनती है। तो बालिकाएं हम कहेंगे ये दो तो हैं, किस पुरुष की हैं, तो कहेंगे ना तो यहाँ पे मैं, हम दोनों, हम सब दिख रहा है, ना तुम दोनों, तुम तुम दोनों, तुम सब दिख रहा है, अर्थात मध्यम उत्तम पुरुष नहीं है, तो ये प्रथम पुरुष है। प्रथम पुरुष है और द्विवचन है, तो प्रथम पुरुष द्विवचन लंग लकार में टेबल में क्या बनता है, लंग लकार की टेबल हमने याद की है, तो प्रथम पुरुष यानी पहली लाइन ही होती है जिसमें हम जोड़ते हैं त ताम न, तो द्विवचन के लिए हम जोड़ देंगे ताम, तो ये बन जाएगा अवसताम।
ठीक है, क्या बन जाएगा? अवसताम। और कहेंगे नहीं मित्र लिखते थे, क्या लिखा है? लिखते थे। अब देखिए अभी अपन ने कौन सी बोले लिख की धातु नहीं पढ़ी है, हस की धातु रूप नहीं पढ़ी है, लेकिन फिर भी अपन बना पा रहे हैं कि नहीं? कैसे बना रहे हैं? जब हमने कहा मित्र लिखते थे तो लिखने की धातु लिखने बनाई, था थी थे के लिए हमने आ लगा दिया। इसके बाद कहा अब मित्र को देख लो, अंतिम प्रत्यय लगाने के लिए कर्ता का पुरुष वचन पहचान लो। कर्ता हमारा कैसा है? बोले ना ही प्रथम है, ना ना ही उत्तम है, ना मध्यम है, तो बाकी सब प्रथम। प्रथम हो गया। वचन में कौन सा है? बोले लिखता था नहीं, दो नहीं है, थे थे कह रहा है बहुत सारे हैं, यानी प्रथम पुरुष का बहुवचन है। तो अब भूतकाल के लिए यानी था थी थे के लिए लंग लकार का प्रथम पुरुष बहुवचन की लाइन हम जोड़ेंगे। तो लंग लकार में पहली लाइन के बहुवचन में क्या जोड़ा जाता है? कहते हैं त ताम न, तो हम यहाँ लिख देंगे अलेखन। तो इस प्रकार से हम जब ये प्रत्यय ध्यान रख लेते हैं और ये जोड़ देते हैं कि लंग लकार में अ लगाना है, तो क्रिया हमें कोई सी भी मिल जाए उसका हम रूप आसानी से बना सकते हैं। ठीक है, अब आगे चलते हैं आज्ञार्थ यानी लोट लकार पर। लोट लकार यानी नमन करो बालक, नमन करो, दोनों बालक नमस्कार करो, सभी बालक नमस्कार करो, तुम नमस्कार करो, तुम दोनों नमस्कार करो, तुम सभी नमस्कार करो, मैं नमस्कार करूं, हम दोनों नमस्कार करें, हम सब नमस्कार करें। तो अब इसके लिए हम जैसे ही पुरुष वही रह गए, यहाँ पे प्रथम पुरुष में कोई भी आ सकता है, बालक बालिका कोई भी, तो कहेंगे बालिका नमतु, नमस्कार करो, बालिके नमताम, दोनों बालिकाएं नमस्कार करो, नमंतु बालिकाओं नमस्कार करो भगवान के सामने, तो कहें नमंतु बालिका नमंतु, त्वम नम, तुम नमस्कार करो, तुम दोनों युवाम नमतम, तुम दोनों नमस्कार, तुम सभी यूयम नमत, कहेंगे अहम नमानि, मैं नमस्कार करूं, हम दोनों आवाम नमाम नमाम, और कहेंगे वयम नमाम। ठीक है भाई, लोट लकार कैसा बन रहा है हमारा? भूतकाल जैसा बन रहा है। जैसे हम वहां पर भूतकाल में करते हैं त ताम न, तो यहाँ पे त के स्थान पे ये हो जाएगा तू, ताम जैसा का तैसा रहेगा, न में तू और जुड़ जाएगा, दो जगह तू लग गया, तू ताम अंतु। ठीक है, यहाँ पे जब हम जो लंग लकार की क्रिया बना रहे थे उसमें हम क्या जोड़ रहे थे? अह तम त, तो यहाँ परिवर्तन होके अह का विसर्ग हट गया और क्रिया हो गई पूरी, तो हम कहेंगे नम, नमतम और नमत। ठीक है, कहेंगे अह तम ता की जगह हो गया अतम ता, विसर्ग हमारा हट गया और जो हमारी क्रिया होती है उसका हलंत भी हट जाता है, वो भी पूरी हो जाती है। जैसे हम भूतकाल में क्या बनाते हैं, अहतमता बनाते हैं, तो ये मान लीजिए कि विसर्ग हट गया, आ जुड़ गया, इसलिए नम जो धातु है हलंत वाली वो पूरी हो गई, तो ये गया नम, नमतम और नमत।
आनी आव आम, लोट लकार की क्रिया में क्या जोड़ा जाता है? लट में जोड़ते हैं आमी, लोट में जोड़ते हैं आनी। तो आनी आव आम, लंग जैसा आव आम, ये यहाँ पे लंग जैसा ये परिवर्तन होता है। परिवर्तन जहाँ है उसको हम बता देते हैं, ये परिवर्तन है, मुख्य जो परिवर्तन है वो ये है। ये तो छोटे छोटे से हैं, तू हम वैसे ही याद रख लेंगे कि लोट लकार में जो तू होता है वो लोट लकार में आता है, अर्थात जो क्रिया है वो आज्ञा देने वाली बन रही है हमारी। अंतु यानी अंति की जगह अंतु लगा हुआ है तो समझ लेंगे कि अंति तो भविष्य काल में लगता है या वर्तमान में लगता है, और अंतु जो होता है वो लोट लकार में बनता है, अर्थात यहाँ जो आज्ञा वाली बात आ रही होगी। ठीक है, आनी जहाँ होगा वहां हम कहेंगे यहाँ आज्ञा अनुज्ञा की बात हो रही है, तो यहाँ पर हमारा कौन सा नमन करूं, मैं नमन करूं, अहम नमानी, नमानी कहेंगे हम दोनों, तो कहेंगे आवाम नवाब, वयम नमाम, इस प्रकार से ये रूप बन जाएंगे। किस तरह से बने? लंग लकार जैसे बहुत कुछ मिल गए कि नहीं मिल गए? त ताम न, त ताम और न, तो क्या परिवर्तन हुआ? ता में जुड़ गई छोटी उ की मात्रा, तो हो गया तू, ताम, न में भी जोड़ दिया तू, तो हो गया अंतु। यहाँ पे जोड़ते हैं हम लंग लकार में अह तम ता, तो ये तो बिल्कुल जैसे कि तैसे रहे, बस यहाँ पे इसका विसर्ग गायब हो गया। यहाँ जोड़ते हैं अम आव आम, तो बस लोट लकार आनी बनाता है, बाकी कहीं आनी नहीं बनता है। आव जैसा का तैसा रहा और आम जैसा का तैसा रहा। अब आप कहेंगे जहां पे भाई बिल्कुल परिवर्तन नहीं हो रहा है तो भूत भूतकाल और लोट लकार में क्या परिवर्तन होगा फिर? भाई ताम जैसा तैसा लिखा है, तम वैसा का वैसा लिखा, आव जैसा का तैसा लग गया, आम जैसा का तैसा लग गया, तो क्या परिवर्तन रहा फिर? दोनों में अंतर क्या बोले? दोनों में अंतर ये कि भूतकाल की क्रिया अपने आगे अ लगाती है तब वो भूतकाल की बनती है, अ नहीं है, भूतकाल जैसे रूप दिख रहे हैं तो समझ लीजिएगा वो हमारी लोट लकार की क्रिया है। विधिलिंग लकार क्या करता है? विधिलिंग लकार चाहिए का अर्थ बताता है कि किसी क्रिया में जब चाहिए का अर्थ आपको जोड़ना है तब आप उसमें जैसे कहें नमस्कार करना चाहिए, बालक को नमस्कार करना चाहिए, दोनों बालकों को नमस्कार करना चाहिए, सभी बालकों को नमस्कार करना चाहिए, तुम्हें नमस्कार करना चाहिए, तुम दोनों को नमस्कार करना चाहिए, तुम सबको नमस्कार करना चाहिए, मुझे नमस्कार करना चाहिए, हम दोनों को नमस्कार करना चाहिए, हम सबको नमस्कार करना चाहिए। तो हम कहेंगे अहम नमेत, क्योंकि नमस्कार की क्रिया nam dhatu से निकलती है और चाहिए का अर्थ विधिलिंग लकार में ही मिलता है हमें। तो कहेंगे अ बालकः नमेत, बालकौ नमेताम, बालकाः नमेयुः, त्वं नमेह, युवाम नमेतम, यूयम नमेत। कहेंगे वयम अहम नमेयम, आवाम नवे, अवयम नमे। ठीक है, कैसे बने हमारे? लंग लकार जैसी ही है क्रियाएं इसमें, त ताम न जुड़ रहा है इसमें, न की जगह पे बस यहाँ पे ये परिवर्तन हुआ है, यू जुड़ा है, जो परिवर्तन है उसको हम अलग कर देते हैं। यहाँ पे जुड़ता है अह तम, त, और यहाँ जुड़ता है अम, आव और आम। तो क्या परिवर्तन होगा यहाँ पे? बोले जी सभी में एक ही मात्रा आ जाएगी। और जहाँ स्पेशली जैसे कहें कि जहाँ पे अ होता है, वैसे अगर देखा जाए तो ये हमारा अ, अत ताम जुड़ता है। अ जो हमारी तीता अंति होती है वो अति होता है, क्योंकि आपने देखा होगा कि पठती जब हम रूप बनाते हैं, पठ धातु आधा आधा ही होता है, उसमें ती जब जोड़ते हैं तो ये पठती यानी पूरा ठा पूरा हो जाता है, अर्थात मतलब ता ने तो पूरा नहीं किया होगा, अर्थात इसके आस में आ तो जो होगा अ, अ जुड़ा तभी तो ये ठा पूरा हुआ। लेकिन आप लोगों को सरलता से याद हो जाए इसीलिए ती तह अंति सी थ थ आमी आवह आमह बोल दिया जाता है, जिससे कि आपको जल्दी याद हो जाए। तो जो भी अ है इसमें, यहाँ पे भी जो अत है अताम है, वो सब हमारा ए में परिवर्तित हो जाता है। तो ये हो जाता है हमारा एत, एताम एयुः, और ये हो जाएगा एह, तो अ हटा विसर्ग इसके पास आ गया क्या, एह एतम एत, और ये हो जाएगा हमारा अम की जगह हो जाएगा एयम, और ये हो जाएगा एव, और यहाँ हो जाएगा एम। ठीक है, ये परिवर्तन हो जाएगा। देखिए कि कि, कितना परिवर्तन हुआ, सिर्फ भूतकाल की क्रियाओं से विधिलिंग लकार की क्रियाएं आपने बनाई तो कहाँ परिवर्तन हुआ, एक वो परिवर्तन हुआ और ए का आगमन हुआ, और एक यहाँ पे बस यम दिखा, दो जगह हुआ, बाकी की विधिलिंग बिल्कुल एक जैसी है। और वो भी जब आप देखिए, हमने आपको याद करने का तरीका भी यही सिखाया है कि जब आप याद कर रहे हो तो आप पठ की क्रिया ले लीजिए, पठ की क्रिया के पांचों लकार एक जगह लिख लीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद आप दूसरी कोई भी क्रिया उठाइए, कोई भी क्रिया उठाइए, उसको लिखिए और उसी के जैसे प्रत्यय लगाकर आप उनका रूप बनाने का प्रयास कीजिए। फिर जब पूरे रूप बन जाएं, फिर एक बार वीडियो में खोल के चेक कीजिए कि इसमें क्या परिवर्तन होना था और हमने क्या परिवर्तन नहीं कर पाए। जब आप ये खुद करेंगे तब आपको वो चीज़ें याद रह जाएंगी कि हाँ हमने किस धातु में क्या परिवर्तन। ऐसे देखिए सुनने से नहीं होगा, कथा जैसी रामायण जैसी सुन ली उससे कोई मतलब नहीं है, जब तक कि हम उसका अभ्यास ना करें, जब तक हम उसका प्रयास ना करें, जब तक कि उसको सीखने के लिए हम उनको दो चार बार लिखें ना। हर धातु को लिखिए, जब भी समय मिले एक धातु का एक दिन में याद कर लीजिए, देखिएगा कितनी धातुएं आपकी याद हो जाएंगी, ठीक है ना। तो बस यही हमें करना है। अब जैसे ही हर हर एक के विधिलिंग के आप रूप बना लीजिए, पट के विधिलिंग के लिए बना लिए, उसके बाद लिख के बना लीजिए विधिलिंग में। आप धाव के बना लीजिए, क्रीड के बना लीजिए, हंस के बना लीजिए। जब बनाए फिर उसके बाद फिर उसको चेक कर लें कि देखो हमने सही बना पाया या नहीं बना पाए। जब आप दो चार बार बनाएंगे तब देखिएगा कि आपको खुद ही उसमें मज़ा आने लगेगा। और इसके साथ में एक और क्या कर सकते हैं, जब हम कह ही रहे हैं कि चाहिए का अर्थ आपको जोड़ना है तो जो मूल क्रिया हो रही हो उसमें चाहिए का भी अर्थ जोड़ देना। तो आप कहना कि यहाँ पे बालक को नमन करना चाहिए, दोनों को नमन करना चाहिए, सबको नमस्कार करना चाहिए, तुम्हें नमस्कार करना चाहिए, तुम दोनों को नमस्कार करना चाहिए, स-, तुम सभी को नमस्कार करना चाहिए। यानी जहाँ नमस्कार धातु है और विधिलिंग लकार उसमें लगा रहे हैं तो नमस्कार में चाहिए का अर्थ निकाल देंगे, उसमें जोड़ देंगे बस। अच्छा, संस्कृत में लिखा हो तब कैसे पहचानेंगे? तो मूल धातु में एक ही मात्रा आपको दिख जाएगी और त ताम युहु अह तम ता कैसे हमारे लंग लकार जैसे रूप दिखे, समझ जाना ये विधिलिंग लकार है, यानी इस धातु में हमें चाहिए का अर्थ जोड़ना है। इस तरह से संस्कृत से हिंदी बना सकते हैं, हिंदी से संस्कृत बना सकते हैं। धीरे धीरे भाषा हमें समझ में आने लगेगी। ये सब क्यों बता रहे हैं? क्योंकि शब्द रूप, धातु रूप और कारक, इन्हीं से हम आपको अनुवाद करवाना सिखाएंगे और जब अनुवाद सीख जाएंगे तभी हम आपको चित्र वर्णन हुआ, अनुच्छेद लेखन हुआ, ये सारी चीज़ें हम तभी करवाएंगे, क्योंकि उनमें आपको स्वयं वाक्य बनाने पड़ते हैं और जब स्वयं वाक्य बनाने की बारी आती है तब हमें इन चीज़ों का ज्ञान होना चाहिए कि भाई कर्ता के साथ में हम कौन सी क्रिया लगाएं, कौन सा पुरुष का कर्ता होगा तो कौन सी क्रिया लगाएंगे, तो वो तो तब पता चलेगी ना जब आपने धातु रूप याद की होगी, है ना। तो इसलिए हमें धातु रूप इसलिए याद करनी है जिससे कि हम इस भाषा को अच्छे से समझ पाए। जब ये सारे वीडियोस आपको हमारी magnet brains वेबसाइट पे आसानी से मिल जाएंगे। आपको करना क्या है, गूगल टैब पे जाएंगे, आप लिखेंगे magnet brains डॉट कॉम, आपके सामने वेबसाइट पेज ओपन हो जाएगा। class 7 पे गए तो class 7 के सब्जेक्ट्स आ गए। अब यहाँ पे एनसीईआरटी और व्याकरण दोनों की लिस्ट बन गई है। अब आपने जैसे व्याकरण पे क्लिक किया तो आपके सामने व्याकरण का पेज आ गया। यहाँ आपको चैप्टर वाइज वीडियोस मिल जाएंगे। आप जिस चैप्टर को क्लिक करेंगे तो सिर्फ उसी के वीडियो आपके सामने आएंगे, बाकी की बात की पूरी लिस्ट आपके सामने नहीं खुलेगी, जिससे आप कंफ्यूज नहीं हो। संधि पढ़ना चाहेंगे आप संधि को क्लिक करेंगे तो सिर्फ संधि के वीडियो की लिस्ट आपके सामने आएगी। अब जो संधि आपने पढ़ ली हो उसको छोड़ के जो बची हो उसको पढ़ लीजिए, बस पढ़ना आसान हो जाएगा। ये भी पता रहेगा कि मैडम ने संधियां को कितनी करवाई हैं, सब मिल जाएंगी यहाँ पर। तो पढ़ते रहिए magnet brains के साथ में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एक और नई धातु के आपको रूप बताएंगे और उसमें कोई कोई परिवर्तन हो रहा होगा तो उसको भी आपको साथ साथ में बताते जाएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।